Hello guys, welcome back again आपके अपने YouTube channel BAMS Gyan में। सो फ्रेंड्स, आज हम चैप्टर सेकंड के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि है हमारा यंत्र एवं शस्त्र अध्याय। ठीक है, तो इसके पहले की वीडियोस में हमने शल्य तंत्र का फर्स्ट चैप्टर, जिसमें हमने शल्य तंत्र की परिभाषा और उसके परिचय के बारे में बात की थी, तो उसको आप देख सकते हैं। वो भी कब पंद्रह नंबर में दो तीन बार आ चुका है, तो आप उसको देख सकते हैं। आज हम बात करने वाले हैं यंत्र एवं शस्त्र अध्याय में, जिसमें हम आज देखेंगे यंत्रों के बारे में। तो आज हम देखने वाले हैं यंत्र की परिभाषा, यंत्र के प्रकार, यंत्र की संख्या, यंत्र के गुण, यंत्र के दोष, यंत्र के कार्य और यंत्र के प्रकारों का वर्णन। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं यंत्र की परिभाषा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे bams Gyan के ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, जो कि है, जिसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो चलिए शुरू करते हैं यंत्र की परिभाषा। तो यंत्र क्या है कि मन सहित संपूर्ण शरीर में बाधा अर्थात वेदना उत्पन्न करने वाले भावों को शल्य कहते हैं, और शल्य का निर्हरण जिन उपकरणों की सहायता से किया जाता है उन्हें यंत्र कहते हैं। ठीक है, तो शल्य आपने पढ़ा ही था, पहले चैप्टर में हमने डिफिनीशन बताई थी उसकी। तो शल्य को जो निकालने के जो उपकरण होते हैं, जिनकी सहायता से शल्य को निकाला जाता है, उसे हम क्या कहते हैं, यंत्र कहते हैं। तो इस डिफिनीशन जो हिंदी में दी है उसके ये छोटी सी कोटेशन है, संस्कृत में वो याद कर लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। क्या है कि तत्र मना शरीर बात कराणी शल्यानी, ये हो गया हमारा शल्य की डिफिनीशन। ठीक है, यहाँ तक यहाँ तक जो डिफिनीशन हो गई वो हमारी शल्य की होगी। और तेसाम आहरण उपायो यंत्राणी, और उनको आहरण करने का या निर्हरण करने का उपाय जो होता है उसको हम यंत्र कहते हैं। ठीक, उसके बाद दूसरी डिफिनीशन छोटी सी है, ये भी याद कर सकते हैं आप कि जो संपूर्ण शरीर में बाधा उत्पन्न करे उन्हें शल्य कहते हैं। ये हमारा शल्य की डिफिनीशन हो गई। सर्व शरीर बाधकरम शल्यम, इसको याद कर सकते हैं आप। जब भी आपको लिखना रहेगा यंत्र की परिभाषा में तो सबसे पहले आप शल्य लिखेंगे, शल्य की परिभाषा लिखेंगे कि जो संपूर्ण शरीर में बाधा उत्पन्न करे उसे हम शल्य कहते हैं, और उसको निकालने के जो उपकरण होते हैं जिनकी सहायता से उसको निकाला जाता है उसे हम यंत्र कहते हैं। अब हम बात करते हैं यंत्र के प्रकार के बारे में। जो यंत्र के प्रकार हैं और संख्या, मतलब संख्या भी हम यहाँ बात करेंगे और यंत्र के प्रकार। तो यंत्र के प्रकार यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने हैं, यहाँ पे छः दिख रहे हैं। स्वस्तिक यंत्र, संदंश यंत्र, ताल यंत्र, नाड़ी यंत्र, शलाका यंत्र और उप यंत्र।
तो इसको हम कैसे याद कर सकते हैं? तो एस एस टी, फिर उसके बाद एन ए एस यू आर, तो एस एस टी नासूर। जो हमारा पहले सब्जेक्ट था एस एस टी, वो बहुत हार्ड लगता था, तो उसको कह सकते हैं कि जो हमारा एस एस टी सब्जेक्ट था वो नासूर बन गया था हमारे लिए। तो एस एस टी नासूर से आप इस यंत्र की संख्या या यंत्रों के नाम याद कर सकते हैं। तो यहाँ पे एस से आपका स्वस्तिक यंत्र हो जाएगा, एस से संदंश यंत्र, टी से ताल यंत्र, एन से नाड़ी यंत्र, और जो स्मॉल है लेटर है उसको नहीं लेना है। फिर एन से हो गया नाड़ी, एस से सलाका और यू से उप यंत्र और आर से कुछ नहीं है। तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं कि एस एस टी जो हो गया था हमारा सब्जेक्ट वो नासूर बन गया था। तो स्वस्तिक यंत्र, संदंश यंत्र, ताल यंत्र, नाड़ी यंत्र, सलाका यंत्र और उप यंत्र। अब एस एस से क्या है हमारा स्वस्तिक है, तो स्वस्तिक आप देख सकते हैं जो स्वस्तिक है हमारा वो इस, तो यहाँ पे आप स्वस्तिक देख सकते हैं। तो ये कैसे बनता है, ऐसे पहले बनता है दो लाइन से प्लस बना देंगे हम, समझो ये दो हो गया आपका इधर, और फिर चार ऐसे करना है हमको, एक दो तीन चार, तो ये आपका स्वस्तिक बन गया। तो इस प्रकार से आप चार यहाँ पे ऐड कर देंगे। तो इस प्रकार से आपको ध्यान में रखना है कि ये स्वस्तिक यंत्र है। उसके बाद आपको क्या ध्यान रखना है, संदंश यंत्र। संदंश यंत्र कैसे याद रखेंगे, संदंश में दा आ रहा है ना, दा से आप दो याद रखेंगे, संदंश का दो हो जाएगा। ताल यंत्र, ताल मतलब जब आप ताली बजाते हैं तो दो हाथों से ताली बजाते हैं ना, तो ये ऐसे याद कर लेंगे कि ताल यंत्र दो हैं। नाड़ी यंत्र, नाड़ी जो होती है वो हम मेल की और फीमेल की दोनों के लेते हैं, वहाँ से दो आ जाएगा और बीस बार लेंगे, जो मेल और फीमेल की नाड़ी रहेगी हम बीस बार लेंगे। तो इस प्रकार से आपको नाड़ी यंत्र की संख्या याद हो जाएगी कि ट्वेंटी होती है। सलाका यंत्र जो है हमारा वो अट्ठाईस होता है। अब हमको सला अगर सलाका में मतलब सलाक में पीजी करनी है तो हमको कितने साल लगेंगे, अट्ठाईस साल लगेंगे। कैसे अट्ठाईस साल लगेंगे, हमारा समझो कि पच्चीस साल हमारा बीएमएस का हो गया और तीन साल हम पीजी में निकाल दिए सलाका के, तो अट्ठाईस साल। तो इस प्रकार से सलाका यंत्र की संख्या अट्ठाईस साल याद कर सकते हैं। और उप यंत्र जो है वो पच्चीस याद कर लेना, इसको आपको अलग से याद कर लेना है, इसमें कोई ट्रिक नहीं बैठ रही। चाहे आप जो टोटल एक सौ एक संख्या होती है यंत्रों की उसमें से सबको जोड़ के माइनस कर देंगे तो पच्चीस बचेगा, या आप ऐसे भी याद कर सकते हैं। ठीक है, अब हमने सब कुछ पढ़ लिया यहाँ पे। अब हम देखते हैं कि जो श्लोक दिया है उसको कैसे याद करना है। तो तानी सत प्रकार षट प्रकाराणि, तो तानी षट प्रकाराणि मतलब छः बता रही है, तो इसको इतना याद कर लेना है। बाकी तदता फिर लिखना है, फिर जैसे एज इट इज़ लिख देना है, स्वस्तिक यंत्राणि, संदंश यंत्राणि, ताल यंत्राणि, नाड़ी यंत्राणि, सलाका यंत्राणि और उप यंत्राणि चाहती। तो इस तरीके से आपका श्लोक भी तैयार हो जाएगा। ठीक है।
अब जो यहाँ पे हमने संख्या की बात की कि 24 होते हैं, संदंश 2 होते हैं, ताल 2 होते हैं, नाड़ी 20 होता है, सलाका 28 होता है और उपयंत्र 25 होता है। इसको भी हम श्लोक के फॉर्म में याद कर सकते हैं। तो जब हम एग्ज़ाम में लिखेंगे तो इसका अलग से अच्छा नंबर मिलता है। तो श्लोक क्या था यंत्र की संख्या का, वो हम देख लेते हैं। तो यंत्र की संख्या का श्लोक आप ऐसे याद करिएगा। देखो हमने वहाँ पे बात कर लिया कि टोटल 101 होते हैं और कुल संख्या छः होती है, तो उसका श्लोक तो हमने याद कर लिया। अब जो हमारी संख्या याद की है कि अलग अलग, तो स्वस्तिक यंत्र है ना, तो यहाँ पे ऐसे लिखना है तत्र चतुर्विंशति, चतुर्विंशति मतलब चौबीस, ये हो गया तत्र चतुर्विंशति स्वस्तिक यंत्राणि, द्वे संदंश यंत्रे, द्वे एव ताल यंत्रे, विंशति नाड्या मतलब बीस नाड़ी यंत्र, अष्टविंशति शलाका और पंचविंशति उपयंत्राणि। तो इस तरीके से आपका श्लोक भी याद हो जाएगा। तो बहुत इजी रहेगा कि आप जब एग्ज़ाम में लिखेंगे तो श्लोक सहित लिखेंगे तो आपको और अच्छा नंबर मिल सकता है। तो I hope यहाँ तक समझ में आया होगा। अब इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में डालेंगे पार्ट सेकंड में yantra ke gun, कार्य और उनके दोष। ठीक, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care and bye bye.